Welcome to my channel friends. हो सकता है कि आपके पास ये 5.1 Decoder हो जो कि न्यू वर्जन है, और हो सकता हो आपके पास ये वाला 5.1 Decoder है जो कि ओल्ड वर्जन है, या हो सकता है आपके पास कोई DVD प्लेयर हो जिसमें से 5.1 की आउटपुट मिलती है, या हो सकता है आपके पास कोई ब्लू रे प्लेयर हो जिसमें 5.1 का आउटपुट मिलता है। लेकिन इस 5.1 ऑडियो को एंजॉय करने के लिए आपको चाहिए एक 5.1 amplifier. इसलिए मैं लाया हूं आपके लिए एक क्लास डी का 5.1 amplifier. तो इससे पहले इसकी डिटेल हम देखें, हम देख लेते हैं कि 5.1 amplifier का स्टैंडर्ड क्या है, साथ में ही मार्केट में जो 5.1 एम्पलीफायर्स मिल रहे हैं उनकी रियलिटी क्या है और क्या वो सूटेबल है। 5.1 सराउंड सिस्टम के बारे में मैं एक डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूं, लेकिन फिर भी मैं यहां पर आपको शॉर्ट में थोड़ा बता देता हूं। Surround sound का एक कॉमन नेम है जो कि ऑडियो सिस्टम्स में कॉमनली होम थिएटर्स में यूज़ होता है। इसमें पांच फुल बैंडविड्थ के चैनल होते हैं और एक लो फ्रीक्वेंसी इफेक्ट यानी सब वूफर का चैनल होता है, यानी कि इस तरह से इसमें कुल छह चैनल्स की ऑडियो होती है। मार्केट में आपको 5.1 amplifier के बहुत सारे बोर्ड मिल जाएंगे, लेकिन जो 5.1 का स्टैंडर्ड है जो कि इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन ने डिसाइड किया है, सबसे पहला स्टैंडर्ड है कि इसमें फाइव स्पीकर्स होने चाहिए सेम साइज का, यानी कि फ्रंट का, सराउंड का और सेंटर का, ये सेम स्पीकर होने चाहिए। दूसरा स्टैंडर्ड है कि जो लिसनर है वो सारे स्पीकर से इक्वल डिस्टेंस पर होना चाहिए, यानी इसको कुछ यूँ भी कह सकते हैं कि लिसनर को सारे स्पीकर के बिल्कुल सेंटर में बैठना चाहिए, जैसा कि मैं आपको इमेज दिखा रहा हूँ। और एंगल भी स्पेसिफाइड है यहाँ पर, जो फ्रंट लेफ्ट और राइट का एंगल होगा फ्रंट से 30 डिग्री प्लस और 30 डिग्री माइनस में होगा, सेंटर 0 डिग्री पर होगा और सराउंड जो होते हैं वो 0 से 110 माइनस और 110 डिग्री प्लस पर होंगे। तो इस तरीके से हमारा surround sound system अगर कॉन्फ़िगर किया जाए और यूज़ किया जाए तो आपको बेस्ट परफॉर्मेंस मिलेगा। सब वूफर का कोई स्पेसिफिकेशन नहीं है, सब वूफर कहीं भी रख सकते हैं क्योंकि लो फ्रीक्वेंसी यूनिवर्सली ट्रेवल करती है। यहाँ पर मेन गाइडलाइन है कि जो मेन हमारे पांच चैनल हैं, यानी कि लेफ्ट, राइट और सराउंड सेंटर, इन सभी का स्पीकर्स आइडेंटिकल होना जरूरी है। इसका मीनिंग एक ये भी निकलता है कि इन सारे चैनल्स के amplifier भी आइडेंटिकल होने जरूरी हैं, यानी कि left right, surround right, surround left और सेंटर के चैनल जो है उसका amplifier जो है इक्वल परफॉर्मेंस का, इक्वल वॉटेज का होना चाहिए। और यहीं पर मार्केट में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि मार्केट में जो बोर्ड मिलते हैं मोस्टली इस स्टैंडर्ड को फॉलो नहीं करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम इस तरीके के बोर्ड को लेते हैं जो कि मार्केट में बहुत पॉपुलर है और आज भी होम थिएटर्स में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, आप देख रहे हैं कि इसमें पांच आईसीज यूज़ की गई हैं, यानी कि या तो इसमें सबवूफर को लेफ्ट किया गया है या तो आपके सेंटर चैनल को लेफ्ट किया गया है। और इसको हम 4.1 बोल सकते हैं, ये 5.1 का amplifier नहीं है, जबकि इसको लोग 5.1 और 6.1 कहकर भी बेचते हैं। ज़्यादातर इस तरह के छोटे बोर्ड हैं, सभी 4.1 है, जिसमें सेंटर चैनल को स्किप कर दिया गया है, जो कि स्टैंडर्ड के हिसाब से अच्छा नहीं है। और ऑडियो का एक सिंपल रूल है, जब 50-50 वाट के चैनल्स इसमें सारे लेफ्ट राइट सराउंड के हैं तो सब वूफर भी इसमें काफ़ी तगड़ा होना चाहिए। ज़्यादातर मार्केट में जो भी अवेलेबल बोर्ड हैं उसमें सब वूफर की पावर भी उतनी ही होती है जितनी कि हमारे सेंटर या लेफ्ट राइट की होती है। इस वजह से हमको प्रॉपर इफेक्ट नहीं मिल पाता है। इन्हीं सारी डिफिशियंसीज को देखते हुए इंक ओशन ने ये बोर्ड लॉन्च किया है 5.1 amplifier का, जो कि प्रॉपरली बना हुआ है। अगर इन हीट सिंक्स को हम निकाल दें तो हम देख सकते हैं कि कितनी आईसीज इसमें यूज़ की गई हैं। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर one two three four, four ICs का यूज़ किया गया है। हर आईसी 100 वाट की क्लास डी amplifier आईसी है। यहाँ पर कुछ इस तरीके से इनको कॉन्फ़िगर किया गया है कि इस आईसी से आपको फ्रंट लेफ्ट और फ्रंट राइट मिलता है, जो कि 50 प्लस 50 वाट है। इससे आपको रियर लेफ्ट और रियर राइट मिलता है, जो कि फिर से 50 एंड 50 वाट है। इस आईसी से आपको मिलता है सेंटर, यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि 100 वाट का है, और इस आईसी से मिलता है आपको सबवूफर की आउटपुट, जो अगेन 100 वाट का है। इस तरीके से इसमें प्रॉपरली 5.1 की ऑडियो कॉन्फ़िगर की गई है। और आपने देखा होगा कि मोस्टली इस तरीके के जो decoder कार्ड आते हैं उनका गेन कभी-कभी थोड़ा सा कम होता है। ये डिपेंड करता है कि आपने किस कंपनी का लिया है, किस क्वालिटी का लिया है। इसलिए यहाँ पर ऑप एम्प्स का भी यूज़ किया गया है। ये एक डुअल ऑप एम्प है, तो इस तरीके से हमारे 6 ऑप एम्प इसके अंदर हो गए और 5.1 चैनल को ये कवर कर रहे हैं। तो आइडियल कंडीशन में इसमें किसी भी प्रीएम्प की ज़रूरत नहीं पड़ती है, आप सारे कनेक्शंस को डायरेक्टली यहाँ से कर सकते हैं। अगर बैक साइड में हम देखेंगे तो यहाँ पर इनपुट कनेक्शन दिए गए हैं। एक कॉमन हमारा ग्राउंड है, उसके बाद sub, centre, S R, S L, F R, F L. तो सारा 5.1 इनपुट आप किसी भी डिवाइस से इसमें दे सकते हैं। यहाँ पर 24 वोल्ट की पावर सप्लाई देनी है। एक म्यूट का जंपर दिया हुआ है, इसको आप चाहें तो यूज़ भी कर सकते हैं। ये आईसीज वही हैं जो इंक ओशन के अपने बोर्ड में लगती हैं। C S eight six seven three E decent quality की आईसी है, स्पेशली सेंटर और सबवूफर चैनल को काफ़ी पावरफुल बनाया गया है। एक चीज़ आप देख रहे होंगे कि इसमें किसी भी वॉल्यूम कंट्रोल का प्रोविज़न नहीं है। तो अगर आपको इंडिविजुअल वॉल्यूम कंट्रोल चाहिए तो आप हर चैनल पर एक वॉल्यूम कंट्रोल लगा सकते हैं। इसलिए अगर आप बीच में एक एक वॉल्यूम लगाएं तो आपको बहुत ही फ्लेक्सिबिलिटी इस बोर्ड के साथ मिल जाएगी। वैसे तो इन दोनों बोर्ड को अगर आप कॉम्बिनेशन में यूज़ करेंगे तो कहीं भी आपको गेन कम नहीं पड़ेगा। फिर भी अगर आपको अच्छा कंट्रोल चाहिए, आपको लगता है कि मुझे और कंट्रोल चाहिए, तो आप सिंगल ऑप एम्प की मदद से मेरा ऑप एम्प वाला वीडियो देखकर बहुत ही सिंपल गेन कंट्रोल बना सकते हैं। उस गेन कंट्रोल को आप एक्टिव वॉल्यूम कंट्रोल भी कह सकते हैं। और अगर आप नहीं बना सकते हैं, रेडीमेड लेना चाहते हैं, तो इस तरह का बोर्ड भी इंकोशन के पास में है। ये देखिए 5.1 प्री amplifier है। ये बोर्ड बिल्कुल ही सिंपल है, कोई भी इसमें कलाकारी नहीं है। यहाँ से आप इसको इनपुट देंगे 5.1 चैनल का, यहाँ से आरसीए के थ्रू, और यहाँ से आपको आउटपुट मिल जाएगा। और ये आउटपुट आपको डायरेक्टली लगा देना है। ये बोर्ड लगाने से फ़ायदा आपको ये होगा कि आपको इंडिविजुअल वॉल्यूम कंट्रोल ओवरऑल मिल जाएगा और फ्रंट लेफ्ट, फ्रंट राइट और सेंटर सबवूफर सारे कंट्रोल आपको अपने हाथ में मिल जाएंगे। अगर आप बना सकते हैं ऑप एम्प का तो खुद ही बना लीजिए, ज़्यादा बेटर रहेगा। और अगर आप डीआईवाई नहीं कर सकते, नहीं बना सकते हैं, तो आप ये बोर्ड भी इन दोनों के बीच में यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से अगर आप इन तीनों चीज़ों को कंबाइन कर दें तो आपका एक स्टैंडर्ड 5.1 surround sound system बन जाएगा। बिकॉज ये दोनों ही बोर्ड 24 वोल्ट की सिंगल सप्लाई से चलते हैं, इसलिए कॉमन पावर सप्लाई से इन्हें चला सकते हैं। जैसे कि ये क्लास डी पावर सप्लाई आती है। अगर हम पर्टिकुलरली इस बोर्ड की बात करें तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि 100 100 100 100 यानी कि पूरा 400 वाट आरएमएस का ये बोर्ड है। तो अगर आप सारे लॉस वगैरह भी मान लें तो कम से कम 300 वाट तो ये देगा ही देगा। और इस बोर्ड से फुल पावर लेने के लिए कम से कम हमें 8 एम्पियर की सप्लाई देनी पड़ेगी, जो कि आप किसी ट्रांसफार्मर या इस एसएमपीएस से ले सकते हैं। देखिए होता यह है कि मोस्टली हम surround sound में फुल वॉल्यूम यूज़ नहीं करते हैं, ये डिपेंड करता है हम कौन सी मूवी देख रहे हैं, तो इसमें कम एम्पियर की पावर सप्लाई से भी काम चल जाता है। 12 एम्पियर की पावर सप्लाई अगर आप रखते हैं तो काफ़ी अच्छा काम करेगा और बिल्कुल ही करेक्ट पावर सप्लाई इसको आप देना चाहते हैं तो आपको 15 एम्पियर की पावर सप्लाई इसको देनी पड़ेगी, तब आप फुल परफॉर्मेंस ले सकते हैं। काफ़ी कॉम्पैक्ट ये बोर्ड बनाया गया है, सारी मार्किंग्स इसमें दी हुई हैं, तो आपको कुछ भूलने भटकने का सिस्टम नहीं है। बहुत ही ईजी कनेक्शन है इसका। यहाँ पर मैंने हीट सिंक कंपाउंड निकाल दिया है, लेकिन आप जब भी लगाएं तो इसको हीट सिंक कंपाउंड के साथ लगाएं, बिकॉज यूट्यूब में 5.1 ऑडियो का मैं डेमो नहीं दिखा सकता हूँ, इसलिए मैं एक काम करता हूँ कि इसको पावर सप्लाई देकर एक एक चैनल की ऑडियो मैं आपको सुना देता हूँ। ये सेंटर की ऑडियो हो गई, ये सराउंड राइट हमारा आ चुका है। देखिए बाकी किसी चैनल से कोई इंटरफेरेंस नहीं है, जिस चैनल को हम टच कर रहे हैं सिर्फ उसी चैनल से आवाज़ आ रही है। ये सराउंड राइट है हमारा। अभी हमारा मेन लेफ्ट और मेन राइट बचा है। फ्रंट लेफ्ट हो गया तो ये फ्रंट राइट आ गया। तो इस तरीके से इस बोर्ड के सारे चैनल्स काम कर रहे हैं। और फ्रेंड्स ये रेडीमेड बोर्ड्स की वीडियो मैं इसलिए लाता हूँ ताकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो डीआईवाई का भी मज़ा लेना चाहते हैं, लेकिन वो कैपेबल नहीं है कुछ बनाने के लिए, तो कम से कम असेंबलिंग करके वो एंजॉय कर सकते हैं। अगर आप खुद कैपेबल हैं डीआईवाई करने में तो आप उसको एंजॉय कीजिए, आप उसको कीजिए। लेकिन बहुत सारे हमारे कम्युनिटी के लोग ऐसे हैं जो इन सारी चीज़ों को बनाना तो पसंद करते हैं, लेकिन उनका एक्सपर्ट लेवल इस तरीके का नहीं है कि वो खुद बना सकें। तो इस तरह की जो किट है वो आपको डी आई वाई का भी इंजॉयमेंट देती है और आपको ज़्यादा परेशानी भी नहीं होती है। तो अगर आपको इन चीज़ों की रिक्वायरमेंट है तो सारी चीज़ों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से क्लिक करके उसका प्राइस चेक कर सकते हैं और अगर आपको उसकी रिक्वायरमेंट है तो आप उसे ख़रीद भी सकते हैं। और फ्रेंड्स, कल ही मैंने एक वीडियो बनाया है D I Y studio monitor के बारे में, पार्ट टू वीडियो है और बिकॉज मैंने इसको नाइट में अपलोड किया था तो बहुत ज़्यादा व्यू नहीं आ रहे हैं, क्योंकि शायद आप लोग को नोटिफिकेशन रात में मिला होगा और बहुत मेहनत करके मैंने वो वीडियो बनाया है। वो एक गाइडलाइन वीडियो है do it yourself studio monitor के बारे में, तो उसको भी आप जाके देखिए, बहुत सारी मेहनत की गई है उस वीडियो में। और इसी के साथ अगले वीडियो तक के लिए okay, tata and bye friends.